नमस्कार, मेरा नाम Gyaneshwar है और आप देख रहे हैं Khabron Ke Piche. रोज रात 9 बजे एक नई कहानी लेकर हम आपके सामने हाजिर होते हैं। बिहार की कई कही अनकही कहानियों में से एक कहानी हम आपके साथ साझा करते हैं। तो देखिए, Khabron Ke Piche का आज एपिसोड नंबर है 292। लेकिन इस श्रृंखला में जो किशोर कुणाल की श्रृंखला है उसकी शुरुआत हमने की थी एपिसोड नंबर 254 से। तो आज कहानी आपको हम बताने जा रहे हैं किशोर कुणाल के तबादले को लेकर चल रही भिड़ंत के बारे में। और यह भिड़ंत चल रही थी दिल्ली में, और इस भिड़ंत में Lalu Yadav से लेकर प्रधानमंत्री कार्यालय तक शामिल था। बात 1996 की है, 1996 की, जब केंद्र में HD Deve Gowda की सरकार बन गई थी। PV Narasimha Rao Congress के नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया था जब लोकसभा चुनाव हुआ था। अटल बिहारी वाजपेयी पहले प्रधानमंत्री बने लेकिन बहुमत साबित नहीं कर पाए। फिर HD Deve Gowda संबित सरकार के मुखिया बने और देश के प्रधानमंत्री बने। Lalu Yadav बहुत ही प्रमुख भूमिका में आ गए थे क्योंकि उनके पास सांसद थे और Lalu Yadav ने यह संकल्प ले रखा था कि हम किशोर कुणाल को पटना से भगा देंगे। तो अब भगाने के लिए देखिए क्या क्या हुआ। हम इस कहानी को पिछले ही एपिसोड से कह रहे हैं। किशोर कुणाल ने इस बारे में बहुत ही विस्तार से अपनी जीवनी पर आधारित पुस्तक दमन तक्षकुआ में बताया है। देखिए, विवाद इतना तक बढ़ गया कि Lalu Yadav ने पटना में स्टार न्यूज, तब स्टार न्यूज ही हुआ करता था, और कई मीडिया हाउसेस को यह स्टेटमेंट जारी किया कि Kishore Kunal Mahavir Mandir में वर्दी में घंटी बजाता है, इसे कान पकड़कर बिहार से भगाओ, जेल में डालो। यह 2 जुलाई 1996 की बात थी। तब तक तबादले के जो विवाद थे उसमें बहुत कुछ हो चुका था और इसका जवाब किशोर कुणाल ने भी दिया था। किशोर कुणाल ने कहा था, Lalu Yadav जी, यह सही है कि मैं रोज महावीर मंदिर जाता हूं, लेकिन मैं कभी वर्दी में नहीं जाता हूं। इस बात का ख्याल रखिएगा कि भगवान के भक्तों के बारे में कभी ऐसी आपत्तिजनक बातें नहीं की जानी चाहिए, भाषा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। और इस बात का भी ख्याल रखिएगा कि भगवान जो है अपने भक्तों के बारे में, मेरे जैसे भक्तों के बारे में ऐसी बातें बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते हैं। किशोर कुणाल ने दृढ़ता के साथ बिहार के मुख्यमंत्री Lalu Yadav को कहा था कि 24 घंटे के भीतर आप मेरे खिलाफ अपमानजनक जो वक्तव्य दिए हैं उसे वापस कीजिए, नहीं तो मुझे कानूनी कार्रवाई के लिए आगे जाना होगा। तो लड़ाई इस कदर बढ़ गई थी। किशोर कुणाल याद करते हैं कि देखिए, उनकी संचिका, तबादले की संचिका केंद्र में बहुत तेजी से दौड़ रही थी। Lalu Yadav इस मुहिम में सफल हो गए थे कि उन्होंने तस्लीमुद्दीन को केंद्रीय गृह राज्य मंत्री बनवा दिया था और तस्लीमुद्दीन के जिम्मे CISF थी, जिसके वे DIG थे और उन्हें IG में प्रमोट होना था। पटना में IG का पद नहीं था। IG के पद की सृजन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी और इस पर सहमति भी बन गई थी, किशोर कुणाल रहेंगे। तो किशोर कुणाल याद करते हैं कि जिस तरीके से संडे को उनके तबादले की संचिका तैयार करने के लिए होम मिनिस्ट्री को खुलवाया गया था, ठीक वैसे ही जब Lalu Yadav ने बहुत सारे लोगों को तैयार कर लिया, इंद्रजीत गुप्ता देश के गृह मंत्री बनाए गए थे, लेकिन उन्होंने पदभार ग्रहण नहीं किया था और इंद्रजीत गुप्ता सिद्धांतों के आदमी थे। तो Lalu Yadav ने यह किया कि वे दिल्ली पहुंचे, बिहार भवन पहुंच गए और उन्होंने अपने प्रभाव का इस्तेमाल करते हुए गृह विभाग की संचिका, CISF की संचिका अपने पास मंगवा ली और फिर बुलवाया तस्लीमुद्दीन को। तस्लीमुद्दीन तो उनकी ही पार्टी के थे, वे वही करते जो Lalu Yadav कहते। और किशोर कुणाल याद करते हैं कि भारत सरकार की उस संचिका पर मेरे तबादले के ऑर्डर के संबंध में जो आदेश था वो डिक्टेट कराया Lalu Yadav ने और उस पर दस्तखत किया तस्लीमुद्दीन ने। फिर भारत सरकार के गृह सचिव, होम सेक्रेटरी पद्मनाभैया को बुला लिया गया। यह भी सीमा से परे था, लेकिन Lalu Yadav सत्ता में थे, केंद्र की सत्ता को वे संचालित करने की स्थिति में थे, SD Deve Gowda उनके प्रभाव में थे। तो पद्मनाभैया को बुलाकर उन्होंने कहा, वे पद्मनाभैया जो पहले किशोर कुणाल के पक्षधर थे, अब सरकार के सामने घुटने टेक चुके थे कि किशोर कुणाल का तबादला हो गया है, इसे जल्दी बिहार से भगाओ और गुजरात भेजो। तो पद्मनाभैया ने कहा कि ठीक है सर, जैसा हुआ है मैं इसे जल्दी तामील करता हूं। किशोर कुणाल याद करते हैं कि उन्हें तबादले की जानकारी मिल गई, लेकिन अभी अधिसूचना जारी नहीं हुई थी। गलती एक चाहे जैसे भी हो गई थी। गलती यह हुई थी कि मेरे तबादले की संचिका पर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री तस्लीमुद्दीन का दस्तखत था, होम सेक्रेटरी पद्मनाभैया की सहमति थी और पटना से मुंबई तबादला हो रहा था। और इस तबादले में अब गृह मंत्री से मंजूरी लेने की कोई जरूरत नहीं थी, क्योंकि यह इंटरनल तबादला था। फिर भी संचिका जो है वो गृह मंत्री के नाम भेज दी गई थी और इंद्रजीत गुप्ता ने गृह मंत्री का प्रभार नहीं संभाला था, इसलिए गृह मंत्रालय का प्रभार प्रधानमंत्री के पास था। तो यह संचिका स्वाभाविक तौर पर चली गई प्रधानमंत्री SD Deve Gowda के पास। किशोर कुणाल याद करते हैं कि जब उन्हें खबर मिली तो वो अपने डीजी, सरकार बदलने के बाद नए डीजी भी हो गए थे CISF के, मिस्टर टंडन से मिलने गए। दोनों ने साथ काम किया था 1978 में, जब अहमदाबाद में दोनों डीसीपी लेवल के अधिकारी थे। तो किशोर कुणाल बोले, यह तबादला नहीं मेरा अपमान है।
और मुझे अपमान में जीने की आदत नहीं है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि जब सरकार मेरे तबादले का आदेश जारी कर देगी तो मैं उसका उल्लंघन करूंगा। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि तबादले की जगह हम दूसरा रास्ता अख्तियार कर लें। आप बस मेरी इतनी मदद कीजिएगा कि जब तबादला आदेश आपके पास आ जाए तो मुझे बुला लीजिएगा। मैं नौकरी से इस्तीफा देने को तैयार हूं। भगवान ने मेरे भीतर बहुविध प्रतिभा दी है, भगवान ने मुझे सेवक बनाया है, हम और भी काम कर लेंगे। तो आप मुझे बुला लीजिएगा, मैं अपना इस्तीफा लिखकर स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति बीआरएस के लिए अप्लाई कर दूंगा। और इसके साथ आप सिफारिश सिर्फ इतना भेज दीजिएगा कि देखिए इनका बीआरएस का आवेदन आ गया है, ये नौकरी से त्यागपत्र देना चाहते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं है, तो इनके तबादले का जो आदेश है वह निर्गत किए जाना प्रसंगाधीन अब नहीं रह गया है। किशोर कुणाल याद करते हैं कि मेरी इस अर्जी को भी हमारे डीजी टंडन ने नहीं स्वीकारा। मुझे लग गया कि वे टाल मटोल कर रहे हैं। मैंने उन्हें बताया भी कि आज केंद्र सरकार मेरे खिलाफ है, तो आप हमारे साथ रहे हुए पुराने दिनों को भी भूल गए, मेरे काम को भी भूल गए और मेरी छोटी सी मदद करने को तैयार नहीं है। तो किशोर कुणाल के पास अब कोई दूसरा रास्ता नहीं बच रहा था कि क्या करें क्या ना करें। आदेश अब भी होना था, मतलब प्रधानमंत्री एचडी देवगौड़ा के द्वारा। तो किशोर कुणाल को याद आया पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर का। चंद्रशेखर के साथ गृह मंत्रालय में, जब चंद्रशेखर के पास गृह मंत्रालय का प्रभार था, किशोर कुणाल अयोध्या सेल के प्रभारी थे, साथ काम कर चुके थे। और चंद्रशेखर प्रधानमंत्री बनने के पहले पटना आया करते थे, तब ट्रेन से ही आया करते थे। और उन्होंने पटना जंक्शन पर उतरने के बाद कई बार महावीर मंदिर में जाकर दर्शन प्राप्त किया था, महावीर मंदिर का कायाकल्प होते देखा था, इसलिए किशोर कुणाल से प्रभावित रहते थे। तो किशोर कुणाल को याद है कि वे मिलने गए पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर से, उन्होंने बहुत ही सम्मान दिया। यह बात 14 जून 1996 की है। उन्होंने चंद्रशेखर को बताया, पूर्व प्रधानमंत्री को, कि देखिए सर, मैं तबादला रुकवाने नहीं आया हूं, मेरे तबादले के लिए इतनी राजनीति हो रही है, लेकिन मैं चाहता हूं कि मेरा तबादला कर मुझे तिरस्कृत न किया जाए।
भगवान ने मुझे बहुत काम दिया है, हम और भी काम कर लेंगे, इसलिए तबादले की जगह मेरा बीआरएस, मेरा इस्तीफा केंद्र सरकार मंजूर कर ले। तो इसके संबंध में यदि आप प्रधानमंत्री एचडी देवगौड़ा से बात कर लेंगे, आपके अच्छे संबंध हैं, तो कृपा हो जाएगी। तो किशोर कुणाल याद करते हैं कि चंद्रशेखर इसके लिए तुरंत तैयार हो गए। उन्होंने सामने ही प्रधानमंत्री एचडी देवगौड़ा को फोन किया, उनसे अनुरोध किया, उन्हें बताया कि किशोर कुणाल किस प्रकार के प्राधिकारी हैं, लोकप्रिय प्राधिकारी हैं, समाज सेवा भी करते हैं, विशिष्ट मूल्यों के प्रति प्रतिबद्ध हैं, नेक कार्य में लगे हैं, इनका तबादला रोका जाना चाहिए। चंद्रशेखर ने पहले तो यही कहा, और यदि तबादला नहीं रोका जा सकता है तो इनका बीआरएस जिसके लिए तैयार है उसे केंद्र सरकार को मंजूर कर लेना चाहिए। तो जब एचडी देवगौड़ा और चंद्रशेखर की बात हो गई, चंद्रशेखर भी इतने कॉन्फिडेंट थे कि देवगौड़ा उनकी बात नहीं उठाएंगे, और उन्होंने किशोर कुणाल को कहा कि चलिए अब आपका तबादला रुक गया है। चंद्रशेखर ने इतना ही नहीं किया, चंद्रशेखर ने बातचीत के बाद अपने निजी सचिव को बुलाकर एक पत्र डिक्टेट कराया और उसे स्पेशल मैसेंजर के माध्यम से प्रधानमंत्री कार्यालय को भिजवा दिया। किशोर कुणाल याद कर रहे हैं अपनी जीवनी पर आधारित पुस्तक दमन तक्षकों का में कि उन्हें लग गया था कि अब तबादला मेरा नहीं होगा, पर Lalu Yadav को इसकी जानकारी मिल गई और लालू यादव तो किसी भी कीमत पर मेरा तबादला चाहते थे। लालू यादव तब पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे। एचडी देवगौड़ा प्रधानमंत्री कर्नाटक से आते थे और वहीं से दूसरे बहुत ही बड़े कद्दावर नेता रामकृष्ण हेगड़े। तो एचडी देवगौड़ा बनाम रामकृष्ण हेगड़े पार्टी के भीतर चल रहा था। Lalu Yadav ने इसका फायदा उठाया। Lalu Yadav ने फायदा इस रूप में उठाया कि देवगौड़ा के कहने पर रामकृष्ण हेगड़े को पार्टी के स्टेट प्रेसिडेंट पद से निलंबित कर दिया गया। तो यह बड़ा काम प्रधानमंत्री के लिए Lalu Yadav ने कर दिया और इसके बदले में किशोर कुणाल के कहे शब्दों के मुताबिक एचडी देवगौड़ा ने मेरे तबादले के प्रस्ताव पर मंजूरी दे दी। अब मेरा तबादला हो गया, प्रधानमंत्री का आदेश हो गया, लेकिन आदेश अब भी जारी नहीं हुआ है। संचिका पर प्रधानमंत्री का आदेश हुआ है गृह मंत्री की हैसियत से। तो बड़ा परेशान Lalu Yadav ने तो मोल जोल कर लिया, अब किशोर कुणाल क्या करें? तो किशोर कुणाल कहते हैं कि मैं तो बहुत ही पसोपेश में था, समझ में नहीं आता था क्या रास्ता है क्या नहीं रास्ता है। तो इसके बाद मैं गया मिलने सीआईएसएफ में आईजी एडमिन, जिनके हस्ताक्षर से तबादले का नोटिफिकेशन जारी होता था, गौतम कौल।
वे बहादुर किस्म के पदाधिकारी थे और सभी की मदद करते थे। मेरे पूरे प्रकरण को जान रहे थे कि मुझे किस तरीके से राजनीतिक निशाने पर लिया गया, मेरे काम को जानते थे, मुझसे प्रभावित रहते थे। तो उन्होंने कहा, हौसला अफजाई की। मैंने उन्हें कहा कि देखिए, मैं तबादला आदेश पर मुंबई जाकर योगदान करने वाला तो हूं नहीं, मैं बीआरएस के लिए अप्लाई कर रहा हूं, आप इसकी संचिका खुलवा दीजिए, मैं नौकरी से त्यागपत्र दे देता हूं, अपमान सहने से अच्छा है कि आप अलग हट जाइए। किशोर कुणाल यह मानते रहे हैं कि देखिए, श्मशान पर चीता तो निर्जीव प्राणी का जलता है, लेकिन जब आप चिंता के लपेटे में आ जाते हैं तो सजीव प्राणी भीतर से जलने लगता है। इसलिए किशोर कुणाल चिंता में बहुत विश्वास नहीं करते हैं, फैसला में विश्वास करते हैं। तो किशोर कुणाल ने कहा कि हम इस्तीफा ही दे देंगे, लेकिन गौतम कौल ने समझा दिया दूसरी बात। उन्होंने कहा कि देखो कुणाल, इस्तीफा देना कायरता है और यह अन्याय के समक्ष घुटना टेकना है। ऐसा मत करो, तुम कायर नहीं हो, क्यों कायर बनना चाहते हो? तुम्हारे खिलाफ जो अन्याय हो रहा है, तुम्हारे खिलाफ जो इनजस्टिस हो रही है, उसके खिलाफ लड़ो, कोर्ट जाओ। तुम्हारा जो केस है वो बहुत मजबूत है, कोर्ट इसे देखेगा और तुम्हारे पक्ष में फैसला देगा। और एक बात तुम्हें भरोसा देता हूं कि आदेश चाहे जहां से आ जाए, कुछ दिनों तक आदेश जारी करने में विलंब मैं करूंगा। तुम ग्रीन सिग्नल देना, तब हम ऑर्डर करेंगे। किशोर कुणाल को आईजी एडमिन गौतम कौल के इस भरोसे से बहुत बल मिला और उन्हें लगा कि नहीं, अब हम लड़ाई लड़ सकते हैं। हमारा डीजी तो डरपोक है, लेकिन आईजी एडमिन जो है वो बहादुर है। उधर लालू यादव, जैसा मैंने आपको प्रारंभ में ही बताया कि लगातार वक्तव्य विस्मरण कर रहे थे किशोर कुणाल के खिलाफ कि जेल भिजवा देंगे, बिहार से बाहर निकाल देंगे। किशोर कुणाल ने भी जवाब दिया था। तो ये लड़ाई चल ही रही थी। इस बीच किशोर कुणाल इस बात का भी स्मरण करते हैं कि जॉर्ज फर्नांडिस दो अन्य नेताओं के साथ उनसे मिलने आए और उन्होंने इस स्थानांतरण आदेश पर रोष जाहिर किया और कहा कि आपके साथ यह ठीक नहीं हो रहा है, तुम्हें लड़ना चाहिए। गौतम कौल ने भी कहा था। तो किशोर कुणाल को इस बात का स्मरण है कि जब यह लड़ाई चल रही थी तभी पटना में टाइम्स ऑफ इंडिया के एडिटर हुआ करते थे, रेजिडेंट एडिटर थे उत्तम सेन गुप्ता। उनका फोन आया उन्होंने कहा कि देखिए कुणाल साहब, आपके ट्रांसफर ऑर्डर पर तस्लीमुद्दीन, जिन्हें भारत का गृह राज्य मंत्री बनाया गया, उनका आदेश किया गया है। तो ये जो तस्लीमुद्दीन है ये स्वयं आपराधिक चरित्र के नेता हैं और इनके खिलाफ बहुत सारे क्राइम रिकॉर्ड हैं। यह व्यक्ति देश का गृह राज्य मंत्री बन गया है, यह अच्छी बात नहीं है, राष्ट्र हित में नहीं है। तो ऐसा कीजिए कि तस्लीमुद्दीन के खिलाफ जितने क्राइम रिकॉर्ड हैं उन्हें आप पता कीजिए, इनकी पोल पट्टी टाइम्स ऑफ इंडिया खोलेगा। तो किशोर कुणाल याद करते हैं कि उन्होंने सीमांचल, बिहार के सीमांचल के जिलों में जहां तस्लीमुद्दीन का प्रभाव क्षेत्र था, तस्लीमुद्दीन का कार्य क्षेत्र था, वहां के पुलिस अधीक्षकों से बातचीत की और तस्लीमुद्दीन के खिलाफ जितने आपराधिक मामले लंबित थे उन सब की जानकारी प्राप्त की। और जब सभी जानकारी प्राप्त हो गई तो उसे उन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया के पटना के रेजिडेंट एडिटर उत्तम सेन गुप्ता को प्रेषित कर दिया। जैसे ही उत्तम सेन गुप्ता को तमाम रिकॉर्ड्स मिले, उन्होंने एक बहुत बड़ी सी खबर टाइम्स ऑफ इंडिया के पहले पन्ने पर प्रकाशित की। इसके बाद तो पूरे भारत में ही बवाल मच गया कि किस चरित्र के व्यक्ति को देश का गृह राज्य मंत्री बना दिया गया है। और टाइम्स ऑफ इंडिया में खबर छपने के बाद इंडियन एक्सप्रेस और पायनियर जैसे अखबार दिल्ली में लगातार तस्लीमुद्दीन के आपराधिक कृत्यों का खुलासा करने लगे और देश को बताने लगे कि लालू यादव के सामने देवगौड़ा ने तस्लीमुद्दीन को गृह राज्य मंत्री बनाकर किस प्रकार से घुटना टेका है। तो अब छीछा लेदर होने लगी। और इस बीच इंद्रजीत गुप्त, जिन्हें गृह मंत्रालय का प्रभार दिया गया था, वे अब पदभार ग्रहण कर चुके थे। कम्युनिस्ट थे, सिद्धांतों वाले आदमी थे। जब उन्हें लगा कि इतना विवादास्पद व्यक्ति उनके अधीन राज्य मंत्री है, तो उन्हें भी यह बात पसंद नहीं आई। किशोर कुणाल इस बात का भी स्मरण करते हैं कि जब उनके तबादले को लेकर पदभार ग्रहण करने के बाद इंद्रजीत गुप्ता केंद्रीय गृह मंत्री से सवाल पूछा गया था, तो उन्होंने कहा था कि देखिए, तबादला आदेश यदि मैं होता तो मैं करता नहीं, और यदि किसी ने कर दिया था तो मैं निरस्त कर देता, लेकिन अब कानूनी प्रक्रिया शुरू हो गई है, इसलिए हम कुछ कर नहीं सकते हैं। खैर, तो तबादला आदेश इंद्रजीत गुप्ता ने भले निरस्त नहीं किया, लेकिन तस्लीमुद्दीन को लेकर इतना बड़ा बाबेला मचा, इतनी छीछालेदर हुई कि तस्लीमुद्दीन की छुट्टी हो गई देवगौड़ा के मंत्री परिषद से। मतलब केंद्रीय गृह राज्य मंत्री तस्लीमुद्दीन निपट गए किशोर कुणाल की इस लड़ाई में, उन्हें इस्तीफा देना पड़ा। तो किशोर कुणाल को लगा कि चलो इस लड़ाई में नैतिक विजय, मोरल विक्ट्री तो मिली, अब आगे भी कोर्ट में लड़ेंगे। तो आगे कोर्ट की लड़ाई में क्या क्या सब हुआ, कोर्ट की लड़ाई भी बहुत भीषण हुई है।
बहुत तीखी हुई है। आज जो कहानी आपको हमने सुनाई उससे आप यह समझे होंगे कि किशोर कुणाल पहले अपराधियों से लड़ते रहे, अब राजनैतिक जो दुश्मन थे उनसे लड़ना पड़ रहा था अपने लिए। तो इस श्रृंखला में हम आगे भी बने रहेंगे, आप देखते रहिए Khabron Ke Piche को। यदि अब तक आपने हमारे YouTube channel Khabron Ke Piche को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप फेसबुक पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा। एक और अनुरोध कि यदि आप मुझसे कोई कहानी सुनना चाहते हैं, मुझे कोई कहानी बताना चाहते हैं, कोई भूल सुधार चाहते हैं या सीधे तौर पर संपर्क करना चाहते हैं तो आप हमें gyaneshwarlive@gmail.com पर मेल कर सकते हैं। इतना ध्यान रखिएगा कि यदि कोई विशेष कहानी सुनाने को कह रहे हैं तो उस कहानी मतलब वारदात की तारीख, साल, स्थान का पता है तो मुझे जरूर बताइए, उसे अपनी डायरी के पन्नों में तलाशने में मुझे आसानी होगी। रिसर्च टीम को भी कहेंगे। आप अपना नंबर भी लिखकर भेजिए, जरूरत होने पर हम आपसे संपर्क करेंगे। आपकी पहचान को हम तब तक गोपनीय रखते हैं जब तक आपसे अनुमति न प्राप्त कर लें। तो आज के लिए इतना ही। किशोर कुणाल श्रृंखला की अगली कहानी के साथ मिलेंगे कल रात 9 बजे। बहुत बहुत धन्यवाद।